khushi kapoor एक भारतीय अभिनेत्री हैं जो हिंदी फिल्मों में काम करती हैं। अभिनेत्री श्रीदेवी और निर्माता boney kapoor की बेटी khushi kapoor ने द आर्चीज में बेट्टी कूपर की भूमिका निभाई है, जो उनकी पहली फिल्म थी। जन्म 5 नवंबर 2000, उम्र 23 वर्ष, मुंबई। माता पिता श्रीदेवी, boney kapoor. भाई बहन janhvi kapoor, अंशुला कपूर, अर्जुन कपूर। ऊंचाई 1.72 metre. Alma mater, New York film academy. Khushi Kapoor की कुल संपत्ति करीब एक मिलियन डॉलर है। प्रारंभिक जीवन और पृष्ठभूमि। कपूर का जन्म 5 नवंबर 2000 को हुआ था। अभिनेत्री श्रीदेवी और फिल्म निर्माता boney kapoor के घर जन्मी। वह सुरिंदर कपूर की पोती हैं। वह फिल्म अभिनेता अनिल कपूर और संजय कपूर की भतीजी हैं। उनकी एक बड़ी बहन अभिनेत्री janhvi kapoor और दो सौतेले भाई बहन अभिनेता अर्जुन कपूर और अंशुला कपूर हैं, जो उनके पिता की निर्माता मोना शौरी से पहली शादी से हैं। उनके चचेरे भाइयों में अभिनेता सोनम कपूर, रिया कपूर, मोहित मारवा और फिल्म निर्माता रिया कपूर शामिल हैं। कपूर ने 17 साल की उम्र में अपनी मां को खो दिया था, जब वह दुबई में दुर्घटनावश डूबने से मृत पाई गई थी। कपूर ने अपनी स्कूली शिक्षा मुंबई के इकोले मोंडियल वर्ल्ड स्कूल से की। बाद में उन्होंने 2019 में न्यूयॉर्क शहर में न्यूयॉर्क फिल्म अकादमी में एक साल का अभिनय पाठ्यक्रम किया। आजीविका। कपूर ने 2016 में यूट्यूब शॉर्ट फिल्म भस्म हो प्यार का टकराव से पिंकी कश्यप की भूमिका निभाते हुए अपने छात्र अभिनय की शुरुआत की और फिर 2020 में उन्होंने नैना की भूमिका निभाते हुए छात्र लघु फिल्म स्पीक अप के साथ अपनी आधिकारिक शुरुआत की। 2023 में उन्होंने बेट्टी कूपर का किरदार निभाते हुए द आर्चीज के साथ हिंदी फिल्म की शुरुआत की। इसे दिसंबर 2023 में नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया था। रेडिफ डॉट कॉम की सुकन्या वर्मा ने कहा, khushi kapoor अपनी धूप वाली मुस्कान और तैयार चमक में प्यारी लगती हैं, लेकिन उन्हें थोड़ा आराम करने और कैमरे को कुछ अतिरिक्त देने की जरूरत है। जबकि द हिंदू के शिलाजीत मित्रा ने कपूर को उनके उदास, अलंकृत प्रदर्शन के साथ सबसे प्रभावी पाया। कपूर अगली बार धर्मा प्रोडक्शंस की फिल्म नादानियां में इब्राहिम अली खान के साथ नजर आएंगे, जिसकी शूटिंग पूरी हो चुकी है।